हेलो स्टूडेंट, नमस्ते। तो स्टूडेंट, आप लोगों की F F F A three की एग्ज़ाम संपूर्ण हो गई। आशा रखती हूँ कि आपके पेपर सारे अच्छे गए होंगे। तो स्टूडेंट, आज मैं आपको कुछ नया सिखाने जा रही हूँ। तो एफ ए थ्री में आपके निबंध थे, अब हम गद्यांश, जो आपको पता नहीं होगा गद्यांश यानी क्या। तो गद्यांश यानी कि पैराग्राफ जो दिया गया होता है एग्जाम में, वह उनको शांति से पढ़कर उनके अंदर से निकले गए प्रश्न वो लिखे गए होंगे और आपको इसी गद्यांश में से आंसर भी मिलेंगे, यानी कि उत्तर भी इसी पैराग्राफ में से मिलेंगे। तो जो ये गद्यांश है उसको बोलते हैं परिच्छेद, यानी कि पैराग्राफ। तो ये पैराग्राफ पढ़कर आपको अच्छी तरह शांति से पैराग्राफ पढ़ना है प्रथम, फिर उनके प्रश्न दिए गए होंगे, उत्तर आपको इनमें से ही मिल जाएगा। तो आज हम कुछ नया सीखेंगे। तो ये आपको एग्जाम की तैयारी में इसी तरह का गद्यांश पूछा जाएगा। तो आपको मैं अभी एग्जाम्पल के दौरान ये करवा रही हूँ, ये आपको नोट में लिखने का रहेगा और ऐसा ही दूसरा एग्जाम में इसी रिलेटेड पूछा जाएगा दूसरा, ठीक है। तो आइए प्रथम हम शांति से पढ़ेंगे। सबका ध्यान यहाँ पे स्टूडेंट। एक बकरी थी, वह आराम से पहाड़ी पर उगी हुई घास खा रही थी। तभी बाघ की नजर उस पर पड़ी। वह बकरी को खाना चाहता था, इसीलिए वह पहाड़ी पर चढ़ने की कोशिश करने लगा, पर फिसलने के कारण वह फिसल फिसलन के कारण वह पहाड़ी पर न ही चढ़ पाया। तब उसने बकरी को नीचे बुलाने की एक तरकीब सोची। ये एक बकरी की कहानी है, थोड़ा बहुत भाग है। अभी उसमें से दिए गए प्रश्न के उत्तर, प्रश्न दिए गए होंगे एग्जाम में, आपको सिर्फ पैराग्राफ पढ़कर, गद्यांश पढ़कर उसमें से आंसर निकाल कर लिखना है। तो हम प्रश्न पढ़ेंगे प्रथम। एक, बकरी क्या खाती थी? तो देखना आपको इसी पैराग्राफ में से मिल जाएगा क्या खा रही थी, घास। तो यहाँ लिखोगे घास। नंबर दो है, बकरी को कौन खाना चाहता था? कौन खाना चाहता था बताइए बच्चों। मैंने अभी पैराग्राफ पढ़ा ना, तो आप सबका ध्यान यहाँ पे था ना। कौन खाना चाहता था? बाघ। कौन? बाघ।
फिर है बाघ किस पर चढ़ने की कोशिश करने लगा? किस पर? देखो अंदर से ही मिल जाएगा, लेकिन आपको थोड़ा पढ़ना पड़ेगा, पढ़े बिना आपको आएगा नहीं। तो यहाँ पे आएगा पहाड़ी। क्या चढ़ रहा था? पहाड़ी चढ़ने की कोशिश कर रहा था। नंबर चार है किसके कारण बाघ पहाड़ी पर नहीं चढ़ पाया? तो यहाँ पे देखिए किसके कारण नहीं चढ़ पाया, कोशिश करने लगा पर फिसलन के कारण, यानी कि वहां लीसा हुआ जो भाग था, एकदम लीसा भाग था, फिसलन जो स्लाइड जैसा भाग होता है जिसपे हम फिसल जाते हैं, वहां वह चढ़ने की कोशिश कर रहा था। पांच नंबर है पहाड़ का एक समानार्थ शब्द बताइए। पहाड़ का समानार्थ होता है पर्वत। क्या होता है? पर्वत। तो आपको ये कक्षा चार उसके रिलेटेड है, तो कक्षा चार वाले बच्चे इस गद्यांश को शांति से पढ़ेंगे और फिर लिखेंगे। ठीक है स्टूडेंट, थैंक यू।